अगर आप मोमोज़ खाने के शौकीन हैं तो ये रेसिपी आपके लिए है। आज हम बना रहे हैं कुरकुरे पनीर मोमोज़। बहुत ही टेस्टी और बहुत ही डिलीशियस बनते हैं, बहुत ही लाजवाब इसका टेस्ट होता है और आपको ये रेसिपी बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। तो चलिए शुरू करते हैं, बनाते हैं कुरकुरे पनीर मोमोज़। मैं हूं उषा और मेरे चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत है।
अगर मेरी वीडियोस आपको अच्छी लगती है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए।
कुरकुरे पनीर मोमोज़ बनाने के लिए हमने पैन रख दिया है गैस पर और फ्लेम को मीडियम कर लिया है। तेल ऐड कर दिया है एक छोटा चम्मच और इसी के साथ ही ऐड कर दिया हमने यहाँ पर बारीक कटा हुआ लहसुन। अब लहसुन को अच्छे से तेल में मिला लेंगे और इसको हल्का सा भून लेंगे, ब्राउन नहीं करना है इसको हमने। और इसके बाद में ऐड कर देंगे इसमें दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च, इसको भी हम हल्का सा भून लेंगे। इसके बाद में ऐड कर देंगे एक छोटा बारीक कटा हुआ प्याज। यहाँ पर हम जो है हरा प्याज भी यूज़ करने वाले हैं, इसलिए हमने छोटा प्याज लिया है। अगर आपके पास में हरा प्याज नहीं है तो एक बड़ा प्याज ले लेना। प्याज को भी हल्का सा भून लेंगे, इसका कच्चापन निकाल लेंगे। आप देख सकते हैं प्याज जो है हल्का सा भून गया है, ब्राउन नहीं करना है इसको। अब यहाँ पर ऐड कर दिया हमने पनीर। यहाँ पर हमने दो सौ ग्राम पनीर को कद्दूकस कर लिया है। अच्छे से मिला लेंगे इन सबको और ध्यान रहे यहाँ पर बिल्कुल भी मॉइस्चर नहीं रहना चाहिए पनीर में और प्याज में, इसीलिए हम जो है गैस की फ्लेम को हाई कर देंगे और सारा पानी जो है पनीर और प्याज का सुखा लेंगे। और इसी के साथ ही इसमें ऐड कर देंगे कुछ पाउडर मसाले। तो ऐड कर दिया हमने यहाँ पर एक छोटा चम्मच जो है काली मिर्च का पाउडर और एक छोटा चम्मच गरम मसाला और अच्छे से इन सबको मिला लेंगे। अब इसमें ऐड कर देंगे हम नमक स्वाद के अनुसार, थोड़ा ही ऐड करना है क्योंकि डो लगेगा मोमोज़ के लिए और बैटर बनेगा मोमोज़ का, तो उसमें भी हमने नमक ऐड करना है, तो इसमें थोड़ा ही ऐड करना है। अच्छे से मिला लेंगे इसको और इसी के साथ ही यहाँ पर हम ऐड कर देंगे इसमें बारीक कटा हुआ हरा प्याज और हरा धनिया बारीक कटा हुआ। बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है हरे प्याज से, इसको ज़रूर ऐड करना अगर आपको मिलता है तो। और अच्छे से इन सबको मिला लेंगे और अच्छे से भून लेंगे, सारा पानी ख़त्म कर लेंगे। और ये जो पनीर के गोले गोले से बन रहे हैं ना, इसको आपने ब्रेक करना है, तोड़ना है और अच्छे से मिलाते रहना है। अब आप देख सकते हैं पनीर और प्याज का सारा मॉइस्चर ख़त्म हो गया है, बिल्कुल भी पानी नहीं है इसमें। अब गैस को बंद कर देंगे और इसको ठंडा कर लेंगे। अब हम मोमोज़ के लिए डो लगा लेंगे। यहाँ पर हमने एक कप मैदा लिया है। मैदे की जगह पे आप जो है आटा भी ले सकते हैं। और इसके साथ ही इसमें ऐड कर देंगे एक छोटा चम्मच नमक। नमक हमने पहले स्टफिंग में भी डाला है तो थोड़ा ध्यान से ही ऐड करना है। और इसी के साथ ही ऐड कर देंगे इसमें एक छोटा चम्मच तेल और इन सबको अच्छे से मिला लेंगे। अब थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड करेंगे और डो लगा लेंगे। डो न ज़्यादा ढीला होना चाहिए और न ज़्यादा सख्त होना चाहिए, बिल्कुल नॉर्मल डो लगाना है हमने यहाँ पर।
आप देख सकते हैं डो को हमने इकट्ठा कर लिया है। अगर डो हाथ से चिपक रहा है तो थोड़ा सा तेल ले लीजिएगा हाथ में और अच्छे से इसको गूंद लीजिएगा। अब इसके ऊपर थोड़ा सा तेल लगा लेंगे और कपड़े से इसको कवर कर देंगे ताकि इसके ऊपर कोई पपड़ी ना जमे, और ढक देंगे और दस से पंद्रह मिनट इसको रेस्ट करने देंगे ताकि डो जो है अच्छे से ढल जाए। अब मोमोज़ के लिए एक घोल तैयार करेंगे। एक बड़े बोल में हमने दो चम्मच कॉर्नफ्लोर ऐड कर दिया है, साथ ही दो चम्मच हमने मैदा और दो चम्मच चावल का आटा ऐड कर दिया है और इसी के साथ ही पाउडर मसाले ऐड कर देंगे। एक छोटा चम्मच लाल मिर्च, एक छोटा चम्मच गरम मसाला और मोमोज़ को चटपटा बनाने के लिए हमने एक छोटा चम्मच चाट मसाला ऐड कर दिया है। साथ ही अच्छे से फ्लेवर के लिए कसूरी मेथी और स्वाद के अनुसार नमक ऐड कर दिया है। अब इसको अच्छे से मिला लेंगे और थोड़ा-थोड़ा करके पानी ऐड करेंगे, एक बार में नहीं ऐड करना है। थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करने से इसमें जो है लम्स नहीं बनेंगे ज़्यादा, और लम्स को हमने तोड़ते जाना है और घोल बनाते जाना है, अच्छे से मिक्स करते जाना है इस तरीके से। अब इसमें एक चम्मच अदरक लहसुन की पेस्ट ऐड कर देंगे और अच्छे से मिला लेंगे। अब आप देख सकते हैं घोल जो है बिल्कुल रेडी है। इस तरीके का घोल होना चाहिए। घोल जो है पतला नहीं होना चाहिए और ना गाढ़ा होना चाहिए, इस तरीके का फ्लोई घोल होना चाहिए। अब मोमोज़ को चिपकाने के लिए एक स्लरी बनाएंगे। यहाँ पर हमने एक छोटा चम्मच मैदा लिया है और थोड़ा सा पानी ऐड कर दिया इसमें और अच्छे से मिला लिया है। ध्यान रहे कोई लम्स इसमें नहीं होना चाहिए। डो ने भी पंद्रह मिनट रेस्ट कर लिया है। चलिए चेक करते हैं। आप देख सकते हैं डो जो है सेट हो गया है अच्छे से। अब हाथ से इस तरीके से थोड़ा सा इसको मसल लीजिए, एक जैसा कर लीजिए और हाथ में एक बड़ा सा इसका रोल बना लीजिए और इसकी छोटी छोटी सी लोइयाँ तोड़ लीजिए मोमोज़ बनाने के लिए। सारी लोइयाँ हमने तोड़ ली है। अब इसको हम कपड़े से ढक देंगे ताकि ये सूखे नहीं। अब हम एक लोई लेंगे और हाथ से इस तरीके से इसको अच्छे से गोल गोल कर लेंगे ताकि इसमें कोई क्रैक्स ना रहे। अब चकले पे मैदा छिड़केंगे और इसको बेल लेंगे। अब ये जो मोमोज़ के लिए हम रोटी बेल रहे हैं छोटी सी, ये ना पतली होनी चाहिए ना मोटी होनी चाहिए। कॉर्नर्स को ज़रूर हमने पतला कर लेना है, बीच में थोड़ा सा थिक रखना है, मोटा रखना है। अब मोमोज़ बनाने के लिए हमने रोटी को हाथ में ले लिया है और स्टफिंग भर दी है इसमें एक डेढ़ चम्मच। और अब हम प्लेट्स लगाएंगे। तो यहाँ पर पहले अंदर की तरफ एक प्लेट इस तरीके से लगा लेनी है और फिर लेफ़्ट हैंड साइड से पीछे की तरफ से प्लेट्स लगाते हुए पीछे की तरफ चिपकाना है एक के ऊपर एक इस तरीके से। और इसके बाद में जब हम प्लेट लगा लेते हैं तो जो स्लरी हमने बनाई है मैदे और पानी की, उसको हमने चारों तरफ से चिपकाना है। और यहाँ पर हमने देखिए स्लरी को इस तरीके से लगाना है। और अब हम जो नीचे वाला पार्ट है उसको ऊपर की तरफ ले जाएंगे और momo को हमने जो है सील करना है। यहाँ पर कहीं भी क्रैक नहीं रहना चाहिए, नहीं तो जब हम स्टीम करेंगे इसको या आप जो है इसको फ्राई करने वाले हैं तो ये तेल में जाकर फट सकते हैं, तो इस बात का ध्यान रखना है। तो यहाँ पर हमने जो है एक momo बना लिया है।
आप चिंता ना करें, अगर आपको इस तरीके से प्लेट्स लगानी नहीं आ रही है तो आप जो है सिंपल से जो गुजिया का शेप होता है वैसा शेप दे दीजिए इसको। और ये जो प्लेट्स लगाई हमने ये दिखने वाली भी नहीं है जब इसको हम फ्राई करेंगे। और यहाँ पर एक सिंपल सा शेप और देख लेते हैं। हमने यहाँ पर जो है गोल शेप बनाना है, मोदक की तरह जो शेप होता है। तो यहाँ पर हमने रोटी में स्टफिंग डाल दी है। स्टफिंग को नीचे की तरफ दबाना है और चारों तरफ से हमने जो है इस तरीके से प्लेट्स लगा लेनी है। अब ये जो सारी प्लेट्स हैं इनको इकट्ठा करते हुए हमने ऊपर की तरफ लाना है और इसको हमने फिर सील कर देना है, बंद कर देना है। ध्यान रहे कहीं से भी क्रैक्स नहीं होना चाहिए। और यहाँ पर हमने जो है एक और शेप बना लिया है। आपको जो अच्छा लगता है, जो सिंपल लगता है, इजी लगता है, आप वो बना लीजिएगा। आप देख सकते हैं सारे मोमोज़ हमने बना लिए हैं और इसे कपड़े से ज़रूर ढक के रखिएगा ताकि ये ड्राई ना हो। ये है बैटर जो कि हमने बनाया है मोमोज़ के लिए और ये है ब्रेड क्रम्स। ये रेडीमेड ब्रेड क्रम्स है। अगर आपके पास में ये वाला ब्रेड क्रम्स नहीं है, मार्केट में आसानी से मिल जाता है। अगर नहीं है तो आप जो है ब्रेड से भी इसे बना सकते हैं। अगर ब्रेड भी नहीं है तो अगर आपके पास में कॉर्नफ्लेक्स है तो इसका अच्छे से चूरा कर ले, बारीक चूरा कर ले और इसे आप यूज़ कर सकते हैं मोमोज़ को कोट करने के लिए। बैटर को एक बार अच्छे से मिला लीजिएगा, कई बार पानी पानी ऊपर आ जाता है। अब एक मोमो लेंगे और इसको अच्छे से डुबा देंगे बैटर में। अब इसको ब्रेड क्रम्ब से कोट कर लेंगे, सब तरफ से अच्छे से कोट कर लेना है। अब दूसरा एक मोमो लेंगे और इसको भी हम अच्छे से डुबाएंगे बैटर में और इसको भी हम ब्रेड क्रम्ब से अच्छे से कोट कर लेंगे। इसी तरीके से हम सारे मोमोज़ को तैयार कर लेंगे। और हाँ, अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि मेरे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। सारे मोमोज़ को बैटर में डुबाकर हमने अच्छे से ब्रेड क्रम्ब से कोट कर लिया है और आप यहाँ पर देख सकते हैं जो प्लेट्स हमने डाली थी, मोमोज़ का शेप दिया था, वो कुछ भी नहीं दिख रहा है, तो इसलिए चिंता मत कीजिएगा, आप अपने हिसाब से मोमोज़ का शेप बना लीजिएगा। अब हमने तेल को मीडियम फ्लेम पे अच्छे से गर्म कर लिया है और फ्लेम को भी अभी हमने मीडियम रखा है और चेक भी कर लिया है। अब एक एक करके इसमें हम मोमोज़ ऐड कर देंगे जितने एक बार में कढ़ाई में आते हैं। और हमने इसे अभी सेट होने देना है, अभी इसे पलटना नहीं है। जब ये ऊपर आएंगे तभी इसे हम पलटेंगे। आप देख सकते हैं मोमोज जो है धीरे धीरे ऊपर आ गए हैं। अब इनको हम पलटते रहेंगे और गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। ध्यान रहे गैस की फ्लेम को बिल्कुल भी कम नहीं करना है, वरना मोमोज जो है ज़्यादा तेल पी जाएंगे। अगर गैस की फ्लेम को हाई करते हैं तो ऊपर से जल्दी से गोल्डन ब्राउन हो जाएंगे और अंदर से कच्चे रह जाएंगे, तो गैस की फ्लेम को मीडियम ही रखना है। अब आप देख सकते हैं मोमो जो है गोल्डन ब्राउन हो गए हैं। अब इनको हम निकाल लेंगे।
अब दूसरे बैच के मोमोज़ भी हम तेल में ऐड कर देंगे और इसको भी गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। दूसरे बैच के मोमोज़ भी फ्राई हो गए हैं, अब इनको निकाल लेंगे। आप देख सकते हैं हमारे कुरकुरे पनीर मोमोज़ बिल्कुल तैयार है। इसे चेक भी कर लेते हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो मोमोज़ है ऊपर से बिल्कुल क्रिस्पी है और अंदर से जूसी है और बहुत ही सॉफ्ट है। कुरकुरे momos की प्लेटिंग हमने कर ली है और इसे सर्व किया है हमने शेजवान चटनी के साथ में। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही डिलीशियस है, बहुत ही लाजवाब टेस्ट है इसका। मार्केट से बिल्कुल भी कम नहीं है, आपको मार्केट जैसा ही बल्कि उससे भी ऊपर आपको इसका टेस्ट आएगा। बहुत ही अच्छे बने हैं, ऊपर से क्रिस्पी है और अंदर से सॉफ्ट और जूसी है। इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं एक ऐसी नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।